आफ्टरनून, बहुत बहुत स्वागत है आपका CNBC Bajar पर। और सबसे पहले तो बधाई हो क्योंकि अच्छे नंबर्स हमने देखे फिर से एक बार। ग्रोथ काफ़ी अच्छा देखने मिल रहा है और लोग खुश हैं आपके जो परफॉर्मेंस है कंपनी के ऊपर, जो आपने जिस प्रकार से एक जिसे बोलते हैं कि कारोबार किया है और आगे बढ़ाया कंपनी को, लोग खुश हैं। तो सबसे पहले तो बताइए सर, क्या हाईलाइट रही इस तिमाही की, और उसके बाद हम डिटेल में चर्चा की शुरुआत करें। Sir।
Thank you, Yash ji, and happy Dussehra in advance to you and your viewers.
जी।
हमारा क्वार्टर का टॉप लाइन ग्रोथ अच्छा हुआ है, 27% growth on assets and 21% growth on liability, which market से फास्टर है। Overall, 10% growth on profits year on year, in line with expectations. And the quality of the portfolio has become even better. तो हमारा ग्रॉस एनपीए 1.27, नेट एनपीए 0.33-34 के बीच में, और क्रेडिट कॉस्ट एक्चुअली नेगेटिव है, 15 बेसिस पॉइंट्स नेगेटिव है। तो ओवरऑल कंफर्टेबल नंबर्स है। ऑफ कोर्स, हमको थोड़ा सा वो NIM में थोड़ा सा प्रेशर आया इस क्वार्टर में, लेकिन यही हमारा बॉटम आउट है NIM। इसके बाद हम लोग दो हाफ ईयरली बेसिस में हम लोग 5.12 है, which is within the guided lines. इस क्वार्टर में थोड़ा कम हो गया, लेकिन हम लोग का पूरा साल का पाँच के ऊपर ही रहेगा। हम लोग को इसमें काफी कॉन्फिडेंस है। और बाकी दूसरा क्या है कि पहले हम लोग का खाली गोल्ड का ही ग्रोथ होता था, इस क्वार्टर में भी गोल्ड का ग्रोथ अच्छा हुआ है, 32% ग्रोथ हुआ है। लेकिन ईयर ऑन ईयर आप देखेंगे तो होलसेल भी 17% ग्रोथ हुआ है, रिटेल एसेट 38% ग्रोथ हुआ है और एसएमई भी 22% ग्रोथ हुआ है। तो ऑल राउंड ग्रोथ जो हुआ है इस बार बैंक का, ये सबसे अच्छा न्यूज़ है, which means more of our पूरा फ्रेंचाइज अभी ग्रोथ चालू हुआ है। सो एक प्रोडक्ट का ऊपर खाली ग्रोथ डिपेंडेंस नहीं है। तो ओवरऑल क्वार्टर ठीक-ठाक गया। अगला क्वार्टर से हम लोग का जो NIM का जो एक नेगेटिव है इस क्वार्टर का, उसको भी हम लोग संभाल लेंगे।
अब सर, मार्जिन्स की आपने ऑलरेडी इतनी सारी बात तो कर ली है, मैं थोड़ा समझना चाह रहा था इस एंगल से कि हमारे जो मार्जिन्स हैं वो डिपेंड करते हैं आरबीआई किस प्रकार से जो है रेट्स वगैरह फिक्स करते हैं। अब तक तो सो फार हमने देखा है उन्होंने रेट्स काफ़ी ज़्यादा स्टेबल रखे हैं, इंक्रीज़ नहीं किए हैं। लेकिन अगर महंगाई के जो ट्रेंड्स हमें मिल रहे हैं उसको देखते हुए शायद हो सकता है आने वाले वक्त में इंटरेस्ट रेट्स जो है वो कम भी हो, भले ही ये यहाँ से एक दो तिमाही के बाद की हम बात कर रहे हैं, लेकिन फिर भी तो ऐसे सिचुएशन में मार्जिन्स को और स्टेबल करने के लिए कौन से कौन से ऐसे स्टेप्स हैं, कदम हैं जो आप उठाएंगे Pralay जी?
देखिए, ग्लोबली जो बॉन्ड यील्ड्स है, वो ऑलमोस्ट 16 ईयर हाई 5% के आसपास चल रहा है, 10 ईयर बॉन्ड यील्ड, यूएस बॉन्ड हमारा भी 7.3637 लेवल में चल रहा है।
जी। हम्म।
तो लगता है कि एलिवेटेड रहेगा interest rate for a while, क्योंकि इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ाया आरबीआई गवर्नर ने, लेकिन जो गाइडेंस दिया है और जो लिक्विडिटी का जो मॉनिटरिंग जो हो रहा है, तो लिक्विडिटी का थोड़ा सा डेफिसिट है सिस्टम में। इसी के लिए रेट हाई रहेगा, क्योंकि inflation is the main objective of RBI. They have said 4% का जो जो लेवल है उस लेवल में रखना चाहते हैं। इसके लिए ये प्रेशर थोड़ा सा रहेगा सिस्टम में। ऑयल प्राइस भी बढ़ रहा है, ग्लोबल क्राइसिस भी है, तो overall I think it will sustain like that. But हमारा जो मेजर्स है वो बड़ा सिंपल है, क्योंकि एक हमारा कॉस्ट ऑफ फंड्स जो मोर और लेस हो गया और बढ़ने का ज्यादा चांस नहीं है, क्योंकि वो प्राइस आउट हो गया। और हम लोग का जो बाकी प्रोडक्ट्स का जो यील्ड थोड़ा कम हुआ था लास्ट क्वार्टर में, हम लोग उसमें मेजर ले रहे हैं। गोल्ड लोन में यील्ड थोड़ा कम हो गया था लास्ट टाइम, वो अभी हम लोग क्योंकि प्राइस भी कम हो गया था गोल्ड लोन, उसी के हिसाब से यील्ड थोड़ा प्रेशर आ गया था। इस क्वार्टर में वो प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि हम लोग high LTV portfolio, we exited the high yielding portfolio, तो अभी वो प्रॉब्लम नहीं रहेगा इस क्वार्टर से। तो ओवरऑल हम लोग मैनेज कर लेंगे। लेकिन overall I think deposit franchise के ऊपर प्रेशर सब बैंक में ही रहेगा, सिस्टम में रहेगा।
ठीक है सर, अब मैं थोड़ा सा जो क्रेडिट कॉस्ट है उसके बारे में बात करना चाहूँगा। किस प्रकार के ट्रेंड आप यहाँ पर देख रहे हैं, पर्टिकुलरली रिटेल हो गया या फिर एसएमई सेगमेंट जो है वो ज़्यादा क्रेडिट की डिमांड हो रही है। रिटेल में भी अगर आप देख लीजिए लोगों को क्रेडिट चाहिए नो डाउट। अभी ये जो फेस्टिवल सीजन वगैरह भी है उसमें भी लोग जम के पैसा खर्च कर रहे हैं। ऐसे सिचुएशन में किस प्रकार के क्रेडिट कॉस्ट के साथ आप चल रहे हैं और ये रिटेल और एसएमई में किस प्रकार का फोकस आपका रहेगा आने वाले वक्त में?
देखिए, हमारा क्रेडिट कॉस्ट मैं पहले ही बताया कि हमारा जीएनपीए 1.27, एनपीए 0.34 और क्रेडिट नेगेटिव है अभी।
जी।
नाउ नेगेटिव क्रेडिट कॉस्ट तो हो नहीं सकता आ, आ, हर साल में, तो पॉजिटिव हो जाएगा, लेकिन विद इन आ रेंज रहेगा। तो हमारा क्रेडिट क्वालिटी पोर्टफोलियो में कोई प्रॉब्लम नहीं है। सिस्टम का बात करें तो हाँ, रिटेल में ग्रोथ काफी अच्छा है, एसएमई में भी ग्रोथ आया है, तो उसी का हिसाब से और फेस्टिव सीजन तो अच्छा ही जाएगा, उसी का हिसाब से हम लोग थोड़ा सा केयरफुली हैंडल कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग नया है रिटेल में, तो थोड़ा सा हम लोग उतना सब सेगमेंट में नहीं जा रहा है, अनसिक्योर्ड सेगमेंट में उतना कर नहीं रहे हम लोग। जो श्योर है हम लोग की क्रेडिट क्वालिटी अच्छी है, उसी का हिसाब से हम लोग बिजनेस कर रहे हैं। तो हम लोग का क्रेडिट जो है, जो क्रेडिट कॉस्ट है वो काफी लिमिट में ही रहेगा मेरे हिसाब से, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है हमारा।
ठीक है सर, अब मैं समझना चाहूँगा जो हमारे आने वाले वक्त में ये Capital कंजम्पशन है, इन Q2 हमने देखा था इस तिमाही में तो काफ़ी ज़्यादा हाई है रहे हैं, क्या इम्पैक्ट है, किस वजह से आया है और क्या रन रेट आपका Capital कंजम्पशन में है जो आने वाले वक्त में बढ़ता रहेगा?
देखिए, Capital कंजम्पशन अच्छा है, क्योंकि फिर हम लोग को Capital को काम पे लगा रहा है।
हम्म।
और गोल्ड बिजनेस में क्या है कि Capital आरडब्ल्यूए जो बोलते हैं ना, रिस्क वेटेड एसेट्स ऑलमोस्ट जीरो है।
जी।
इसके लिए हमारा Capital कंजम्पशन उतना होता नहीं है। लेकिन अभी आप देखेंगे कि बाकी बिजनेस भी अभी धीरे-धीरे ग्रो करने लगा है। एसएमई, होलसेल और रिटेल भी थोड़ा सा ग्रो करने लगा है, तो Capital कंजम्पशन में अभी थोड़ा बढ़ेगा।
हम्म।
हैविंग सेड that, ये न्यूज़ अच्छा है हमारे लिए, क्योंकि हम लोग खाली गोल्ड लोन के ऊपर डिपेंड नहीं कर रहे हैं अभी, फुल सर्विस फ्रैंचाइज़ हम लोग जो कमिट कर रहे थे, वो कर रहे हैं और हम लोग technology और बाकी प्रोडक्ट्स में इतना इन्वेस्ट कर रहे हैं अभी।
हम्म।
आप FY 25 ऑनवर्ड्स आप देखेंगे तो ये बैंक कंप्लीटली चेंज हो जाएगा, the way we look at things right now.
हम्म।
तो डिस्ट्रीब्यूशन भी हम लोग पैन इंडिया बढ़ा रहा है, नॉर्थ, वेस्ट, एवरीवेयर, साउथ। तो it will become a full service franchise and that's the objective. वही ऑब्जेक्टिव से हम लोग बैंक को आगे बढ़ा रहे हैं।
ठीक है सर, अब मैं समझना चाहूँगा जो स्लिपेजेस हैं वो बड़े हैं, तो किस प्रकार के ग्रॉस एनपीए रेशियो के साथ आप आगे बढ़ रहे हैं और स्लिपेजेस को कंट्रोल करने के लिए क्या फोकस रहेगा आपका?
एक्चुअली हम लोग कंट्रोल ऑलरेडी कर लिया। क्या हुआ कि वो गोल्ड लोन का प्राइस जब गिरा था, उसी में थोड़ा सा स्लिपेजेस बढ़ गया था, क्योंकि गोल्ड लोन प्राइस सेंसिटिव होता है।
ओके। यस। हम्म।
लेकिन अभी गोल्ड का प्राइस ऊपर चला गया और उसमें एक स्ट्रेटजी होता है कि at the right time exit the portfolio so that वो slippages does not go to NPA.
हम्म।
Gold loan का एक खासियत है कि वो स्लिपेजेस एनपीए में नहीं जाता है, बाकी प्रोडक्ट का जैसे। तो इसलिए हम लोग का देखिएगा, एनपीए जो है और क्रेडिट कॉस्ट जो है, वो बहुत लो है, लो रहेगा। लेकिन स्लिपेजेस बीच में, बीच में गोल्ड लोन का, गोल्ड प्राइस का, ग्लोबल गोल्ड प्राइस का हिसाब से ऊपर नीचे होता रहेगा, लेकिन उसका इम्पैक्ट फाइनल पीएनएल में बैंक में नहीं होता है। अभी उतना, ये इतना बड़ा प्रॉब्लम नहीं है हमारा बैंक का, ये काफी कंट्रोल में है।
ठीक है सर, तो इनके ऊपर तो हमारी नज़र ज़रूर से रहेगी। गोल्ड लोन के बारे में बताया आपने कि काफ़ी ज़्यादा फोकस आपका यहाँ पर है। जिस प्रकार से मैंने बताया कि लोगों को पैसा चाहिए, काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ आने वाले वक्त में भी है, विजिबिलिटी क्या है सर यहाँ पर ग्रोथ के लिए आपके?
गोल्ड लोन में ग्रोथ हमारा देखिए 32% ग्रोथ हुआ है ईयर ऑन ईयर, वो बरकरार रहेगा उसी हिसाब से। बाकी प्रोडक्ट्स भी ग्रोथ होगा, तो हमारा overall growth projection for the bank is, as I said before, 50% faster than the system, which roughly will be anywhere between 20 to 25%. लेकिन हम लोग 25% के ऊपर ही कर रहे हैं, कोशिश करेंगे कि उसी का हिसाब से बढ़े। गोल्ड लोन का जो ग्रोथ है, वो सस्टेन रहेगा, क्योंकि उसको डीग्रोथ होने का तो चांस ही नहीं है। हमारा फ्रैंचाइज़ जो है, वो उसका और फोकस्ड है, वो, वो बरकरार रहेगा।
ठीक है सर, इन सारे मुद्दों पर नज़र रहेगी। आखिरी सवाल मेरा रहेगा, जो कंजम्पशन चल रहा है हमारा और जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ देश की हैं, किस दिशा में आप आगे बढ़ते हुए देख रहे हैं हम? क्योंकि जैसा आपने शुरुआत में बताया कि ग्लोबल बॉन्ड यील्ड वगैरह की चिंताएं तो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन हमारे जो आंकड़े हैं, आर्थिक आंकड़े हैं या फिर बाकी जो भी नंबर्स वगैरह आ रहे हैं, वो काफ़ी ज़्यादा एनकरेजिंग है भारत के। Pralay sir.
Absolutely, I think this is बहुत ही ये अच्छा चल रहा है हमारा कंट्री का जो economy. Even if you see RBI का जो प्रोजेक्शंस है 6.5% GDP growth, I think that's one of the largest growth in the world. Inflation भी धीरे धीरे कंट्रोल में आ रहा है, uh, लेकिन जब तक चार परसेंट तक नहीं आ जाएगा, I think RBI will continue to have the focus on the inflation, because inflation बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है for the long term economic growth of the country. और कैपेक्स साइकिल धीरे धीरे अभी गवर्नमेंट कैपेक्स से प्राइवेट कैपेक्स अगला साल में चालू हो जाएगा, तो कंजम्पशन भी बढ़ रहा है और ओवरऑल जो जो ग्रोथ ट्रेजेक्टरी जो दिख रहा है गवर्नमेंट का वेरियस स्कीम्स जो है उसी का हिसाब से manufacturing, road, transport, everywhere infrastructure सब में अच्छा चल रहा है। तो आई थिंक ओवरऑल ठीक है, लेकिन हम लोग को देखना पड़ेगा कि ये जो ग्लोबल क्राइसिस है, we are not disconnected. So from that perspective what has happened in Israel for example और related oil prices, we are a net importer of oil, तो वो सब देखना पड़ेगा कि what it means for us. But broadly अभी अच्छा ही लग रहा है। India story seems to be gaining momentum and it's on a very, very strong base.
Definitely sir, बहुत बहुत शुक्रिया प्रलय सर आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये सारी जानकारी देने के लिए। Thank you sir.
Thank you, Neeraj ji. Thank you.